Hello friends, wscube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से welcome करता हूं। फ्रेंड्स, आज 12th class के पाइथन में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अपने चैप्टर नंबर 12 को। फ्रेंड्स, चैप्टर नंबर 12 यानी कि जिसमें नाम है जिसका है सिंपल क्वेरी इन एसक्यूएल। तो फ्रेंड्स, एसक्यूएल क्या है, एसक्यूएल से रिलेटेड हम लोगों ने बहुत सारी बातें अभी तक कर ली है। हमने फ्रेंड्स MySQL को यूज करते हुए बहुत सारी क्वेरीज भी अभी तक एग्जीक्यूट कर ली है। अब फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कुछ बेसिक फंक्शंस के बारे में। अब फंक्शंस क्या होते हैं आप लोग जानते हैं, कुछ कह सकते हैं कि इनबिल्ट फीचर्स होते हैं हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के, या कह सकते हैं हर लैंग्वेज जो है आपको जो है कुछ इनबिल्ट टास्क जो है वो कंप्लीट करके अवेलेबल कराती है कुछ नेम के साथ। लाइक फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि ये चेक करना चाहता हूँ कि सपोज कुछ नंबर्स हैं, उसमें से मैं चाहता हूँ मैक्सिमम नंबर कौन सा है, ठीक है, मिनिमम नंबर कौन सा है, एवरेज निकालना है, काउंट करना है, सम करना है आपको, या फ्रेंड्स आप देखना चाहते हैं आज की करंट डेट क्या है, टाइम क्या है, या फ्रेंड्स आप लोग चाहते हैं मोड देखना, पावर देखना। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप कुछ कैरेक्टर्स बेस्ड यानी कि कुछ स्ट्रिंग बेस्ड अगर आप कुछ फंक्शंस देखना चाहें तो बहुत सारे फंक्शंस आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। आज फ्रेंड्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, जिसमें हम लोग देखेंगे कुछ स्ट्रिंग के फंक्शंस को, कुछ हम लोग देखेंगे यहाँ न्यूमेरिक फंक्शंस को, और साथ में हम लोग देखेंगे कुछ यहाँ पर डेट के फंक्शंस को। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मुझे यहाँ जाके लिखना होगा MySQL। आप जानते हैं MySQL को स्टार्ट कैसे करेंगे हम लोग, तो बस सिंपल सा MySQL आपको टाइप करना है। Then आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे, कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन हो जाएगा। इसका जो भी पासवर्ड है आप वो पासवर्ड टाइप कर सकते हैं। यहाँ फ्रेंड्स मैं इसकी साइज थोड़ी सी इंक्रीज कर देता हूँ। प्रॉपर्टीज में जाना है, बेसिकली फॉन्ट्स में जाना है आपको, और यहाँ से आप जो भी फॉन्ट की साइज लेना चाहें आप ले सकते हैं। ठीक है, I think basic चीजें हैं, आपको समझ में आ चुका होगा MySQL कैसे स्टार्ट करते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर मुझे क्या करना है, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कुछ फंक्शंस को। अब देखिए कुछ मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ स्ट्रिंग के फंक्शंस को। तो सिंपल सा है, क्योंकि जो भी डिस्प्ले करना है उसके लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट को यूज करना पड़ेगा। बेसिकली सेलेक्ट एक टाइप की क्वेरी होती है जो डेटाबेस के अंदर से कुछ कंटेंट को उठा के लेके आती है, और उसके अलावा भी अगर आप कुछ डिस्प्ले करना चाहते हैं, कुछ व्यू करना चाहते हैं, तो आप सेलेक्ट को यूज कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स हम लोग जानते हैं कि मैं लिख सकता हूँ फोर इंटू फाइव सपोज, है ना, जस्ट डिस्प्ले करने के लिए कह रहा हूँ। तो आप देखेंगे फ्रेंड्स फोर इंटू फाइव कितना होता है, ट्वेंटी। तो किसी भी चीज को डिस्प्ले करने के लिए आप यहाँ पर क्या यूज कर सकते हैं, सेलेक्ट। I think basic चीज है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ सेलेक्ट। अब फ्रेंड्स मुझे यहाँ पर जो है डिस्प्ले करना है, कोई लोअर में कोई वैल्यू को, कोई कॉन्केटिनेट करना है, कुछ भी। लाइक मैं यहाँ लिख सकता हूँ C O N C A T, ठीक है, एक फंक्शन है हमारे पास स्ट्रिंग का जो कॉन्केटिनेट करता है दो स्ट्रिंग्स को। फ्रेंड्स एक स्ट्रिंग है मेरे पास सपोज विनय, और एक स्ट्रिंग है मेरे पास यहाँ पर कुमार, ठीक है। अब यहाँ हम लोग क्या करने वाले हैं, इसको डिस्प्ले करके देखना चाहते हैं। देखेंगे कॉन्केटिनेट विनय कुमार का रिजल्ट क्या है, विनय कुमार। आप इसी तरीके से जानते हैं, यहाँ पर आप लिख सकते हैं एज, ठीक है, और यहाँ पर आप लिख सकते हैं नेम, ठीक है। सिंपल सा आप जो यहाँ लिखेंगे सही यहाँ पर डिस्प्ले किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स नेम विनय कुमार। अब यहाँ पर जो है मैंने आपको डिस्प्ले किया है केवल विनय कुमार को। आप यहाँ पर जो है वो ये कर सकते हैं कि आपके डेटाबेस के अंदर किसी टेबल के अंदर जो है फ्रेंड्स कहीं कोई टेबल में कुछ वैल्यू पड़ी है जिसमें फर्स्ट नेम हो सकता है, जिसमें लास्ट नेम हो सकता है। आप यहाँ पर जो है फर्स्ट नेम लिख सकते हैं, आप यहाँ लास्ट नेम लिख सकते हैं। बेसिकली आपके पास जो है यहाँ पर टेबल का नाम आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो आप क्या लिख सकते हैं, जैसे सेलेक्ट, अब कहाँ से करना है, फ्रॉम, जो भी आप करना चाहें, जैसे यहाँ आ जाएगा select concatenate Vinay Kumar from जो भी आपकी टेबल का नाम, उसमें भी अगर आप कोई क्वेरी लगाना चाह रहे हैं लाइक वेयर क्लॉज को यूज करना चाहें तो आप वो भी यहाँ कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं यहाँ पर किसी को, जैसे हम लोग जानते हैं, एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर यूज करता हूँ, ठीक है, किसको यूज कर रहा हूँ फ्रेंड्स, तो wscube tech, ठीक है। हमारे पास एक डेटाबेस बना रखा है हम लोगों ने, यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने इसके अंदर एक टेबल क्रिएट कर रखी है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं शो टेबल्स, ठीक है। यहाँ STU नाम की एक टेबल है मेरे पास और इस टेबल को फ्रेंड्स मैं यूज करने वाला हूँ, डिस्प्ले करने वाला हूँ। तो सिंपल सा है, सेलेक्ट ऑल फ्रॉम, क्या करना है आपको STU लिखना है, तो STU में जितना भी डेटा है वो आपको यहाँ डिस्प्ले कर देगा, लाइक तुषार अमन दो वैल्यू यहाँ मेरे पास पड़ी है। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर ये चाह रहा हूँ कि ये जो मेरे पास में डेटाबेस है या इस डेटाबेस के अंदर जो टेबल है इसकी वैल्यूज को मैं चाहता हूँ लोअर केस में डिस्प्ले करना। तो उसके लिए सिंपल सा है, आप क्या लिख सकते हैं, सेलेक्ट करना है आपको, कहाँ से करना है, फ्रॉम करना है, कहाँ से, STU से। अब फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं वेयर, ठीक है, वेयर नेम इक्वल्स टू जो भी आप लेना चाहें, रोल नंबर आप लेना चाह रहे हैं, सपोज SNO है इसमें तो SNO equals to 1 आप लेना चाहें, इस टाइप से ले सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर ये चाहते हैं इसको कन्वर्ट करना है लोअर में, तो आप सिंपल सा लिख सकते हैं लोअर, ठीक है, और यहाँ पर आप क्या लिख देंगे फ्रेंड्स, किसको लोअर में कन्वर्ट करना है आपको, नेम को। आप देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ जो तुषार कैपिटल में लिखा है, यहाँ पर तुषार किसमें हो गया अपने पास, स्मॉल में, लोअर केस में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। तो बेसिक क्वेरी आई थिंक आपको दिख रही होगी। इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं यहाँ कुछ और जो है वो अलग अलग फंक्शंस को यूज कर सकता हूँ। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर हम लोग यहाँ पर चाहते हैं इसको अपर में कन्वर्ट करना है, किसी भी स्ट्रिंग को अगर आप अपर में कन्वर्ट करना चाहते हो तो सिंपल सा आप लिख सकते हैं सेलेक्ट अपर लिख सकते हैं, और फ्रेंड्स इसके अंदर आप जो भी स्ट्रिंग पास कर देंगे, फ्रेंड्स जैसे मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर WS, ठीक है, क्यूब, और फ्रेंड्स उसके बाद टेक्स्ट। आप देख सकते हैं मैं इसको मिक्स केस में लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये क्या करेगा, कंप्लीटली जो WS cube tech है इसको अपर अपर केस में जो है कन्वर्ट कर देगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप यहाँ लिख देंगे एज, आप यहाँ लिख सकते हैं अपर, बस इतना सा अगर आप लिख देंगे, ठीक है। बस ये ध्यान रखना आप इसको जो है डबल कोट्स में आपको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ इसका आउटपुट क्या होगा, यहाँ जो लिखा है ना अपर, इसकी जगह यहाँ पर जो टाइटल है इसका क्या हो जाएगा अपर, इस जगह आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा अपर केस में भी हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप लोग चाहते हैं तो यहाँ पर आप सब एसटीआर को यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ लिखने वाला हूँ फ्रेंड्स सपोज सेलेक्ट, ठीक है, सब एसटीआर, ठीक है, सब एसटीआर मतलब सब स्ट्रिंग है। आप किसी स्ट्रिंग के बीच में, लाइक फ्रेंड्स मैं यहाँ पर जो है वो अमन के बीच में, ठीक है, ये अमन है और उससे मैं यहाँ पर निकालने वाला हूँ एक सब स्ट्रिंग। तो कहाँ से शुरू कर रहा हूँ, 2 से 4 तक अगर मैं लिखता हूँ, ठीक है। अगर मैं फ्रेंड्स इसको डिस्प्ले करता हूँ, आप देख सकते हैं ऐसा आपको डिस्प्ले करेगा। सपोज मैं डिस्प्ले कर रहा है, एज वाला तो आप जानते ही हैं, बस आपको यहाँ पर क्या लिखना है एज, ठीक है, और आप लिख सकते हैं सब स्ट्रिंग, बस आप सिंपल सा इस तरीके से लिख सकते हैं। तो जो भी आप यहाँ लिखेंगे वो एज इट इज वहां का टाइटल बन जाएगा, देख सकते हैं, ठीक है। आई थिंक ये चीज क्लियर हो चुकी होगी, सब स्ट्रिंग। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ लेंथ को। तो फ्रेंड्स सिंपल सा है, क्या लिखेंगे आप, सेलेक्ट लेंथ, और आप लेंथ लेना चाह रहे हैं फ्रेंड्स डब्ल्यू एस, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्यूब टेक, ठीक है। तो इस स्ट्रिंग के अंदर टोटल नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कितने हैं, बस मुझे वो डिस्प्ले करने हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं टेन है। वही एज वाला यहाँ पर भी आप यूज कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं एज, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ एज और इसमें लिख दूंगा लेंथ, बस इतना आपको लिखना है। आप देखेंगे यहाँ पर लिखा जाएगा लेंथ, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ अब कुछ दूसरे टाइप के फंक्शंस को, यानी कि फ्रेंड्स मैं यहाँ पर यूज करूंगा Numeric फंक्शंस को। तो Numeric फंक्शंस क्या होता है फ्रेंड्स, आप लिख सकते हैं जैसे सेलेक्ट कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं मोड, और यहाँ लिख सकते हैं फ्रेंड्स टेन कॉमा थ्री, ठीक है। तो ये क्या करेगा, इसका जो रिजल्ट आएगा टेन डिवाइड बाय थ्री, और रिमाइंडर आपके पास कितना बचेगा फ्रेंड्स, वो है आपके पास वन। आई थिंक ये क्लियर है। इसी टाइप से फ्रेंड्स आप यहाँ पावर यूज कर सकते हैं, आप क्या लिख देंगे सेलेक्ट पावर, ठीक है, और पावर किसका लेने वाले हैं टेन कॉमा थ्री। तो ये क्या कर देगा फ्रेंड्स, यहाँ पर ten into ten into ten यानी कि थाउजेंड्स आपको डिस्प्ले कर देगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं वो है अपने पास राउंड। तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, मैं लिख दूंगा सेलेक्ट राउंड, ठीक है, मैं सिंपल सा लिख देता हूँ राउंड, और यहाँ आपको राउंड अप करना है फ्रेंड्स। सपोज मैं लिख रखा फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन पॉइंट कर देता हूँ फ्रेंड्स। सपोज लिख रखा मैंने seven nine five four two, suppose इसके बाद फ्रेंड्स मैं लिख दूंगा वन, वन से मुझे इसको राउंड अप करना है। तो आप देख सकते हैं इसका जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा फिफ्टीन पॉइंट एट। तो इसने क्या कर दिया फ्रेंड्स, सेवन के बाद क्या आपके पास नाइन है, तो ये क्या कर देगा, क्योंकि ये वैल्यू फाइव से ज्यादा है इसलिए नेक्स्ट इससे पहले वाली को सेवन की जगह क्या कर देगा एट। आई थिंक ये बेसिक चीज है, आप जानते हैं, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर मैं इसको ये करता हूँ ट्रंकेट यूज करता हूँ, ठीक है, इसी फंक्शन को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करते हुए लिख रहा हूँ, तो मैं लिख दूंगा फ्रेंड्स सेलेक्ट ट्रंकेट, ठीक है, और वैल्यू मैं यही लिखने वाला हूँ फ्रेंड्स fifteen point suppose seven nine five four two comma one लिख देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये क्या करेगा, सिंपल सा ट्रंकेट क्या करेगा कि मैं यहाँ पर जो कह सकता हूँ पॉइंट के बाद एक ही वैल्यू रखेगा, बाकी सबको हटा देगा, या राउंड अप या राउंड डाउन को ये यूज नहीं करता है। सिंपल सा इसने यहाँ यानी कि एक वैल्यू को ही यूज किया, बाकी वालों को हटा दिया है। जबकि राउंड क्या करता है, वो नेक्स्ट वैल्यू के अकॉर्डिंग उसको राउंड भी करता है। आई थिंक ये चीज आपको समझ में आ चुकी होगी। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग कर सकते हैं यहाँ पर सेलेक्ट, किसको कर रहा हूँ friends, S Q R T use कर रहा हूँ, स्क्वायर रूट है, मैं लिख देता हूँ ट्वेंटी फाइव। तो ट्वेंटी फाइव जो है किसका स्क्वायर रूट है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं यहाँ आउटपुट क्या आ जाएगा आपको फाइव, ठीक है। ये चीज भी आपको क्लियर हो चुकी है कि स्क्वायर रूट आप किस तरीके से यहाँ पर जो है वो डिस्प्ले करवा सकते हैं।
इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ यूज कर सकते हैं साइन। तो साइन के लिए क्या करना है फ्रेंड्स, सिंपल सा है, सेलेक्ट करना है, साइन यूज करना है और आप इसमें कोई भी वैल्यू डाल सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स आप माइनस फिफ्टीन डाल सकते हैं, ठीक है। मैं इसको डिस्प्ले कराऊंगा, आप देखेंगे इसका साइन क्या आया, माइनस वन। तो बेसिकली आपके पास तीन टाइप की वैल्यू आती है, आप या तो इसको माइनस वन में देख सकते हैं या फ्रेंड्स ये आपके पास आएगा वन में। नेगेटिव वैल्यू है तो माइनस वन है, पॉजिटिव वैल्यू है तो आपके पास ये वन डिस्प्ले कर देगा। और फ्रेंड्स इसके अंदर वैल्यू आपने जीरो डाल रखी है, ठीक है, तो जीरो जो है ना पॉजिटिव है ना नेगेटिव है, इसलिए इसका रिटर्न क्या करेगा फ्रेंड, जीरो। तो बेसिकली तीन टाइप की वैल्यूज को ये फंक्शन रिटर्न करता है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स हम लोगों ने कुछ न्यूमेरिक वैल्यूज को यहाँ या न्यूमेरिक फंक्शंस को अभी हमने देखा है। इसी टाइप से फ्रेंड्स हम लोग यहाँ देखने वाले हैं कुछ डेट के फंक्शंस को। तो देखिए बेसिकली मैं अगर आपसे कहूँ तो आप देख सकते हैं सेलेक्ट एक आपके पास फंक्शन है C U R D A T E, ठीक है। तो ये क्या करता है फ्रेंड्स, करंट डेट डिस्प्ले करता है। आज की जो डेट है आप देख सकते हैं 2021 चल रहा है, फर्स्ट मंथ है और आज की डेट है फ्रेंड्स 30, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, आज की डेट मुझे डिस्प्ले कर रहा है जो भी सिस्टम डेट है। तो करंट डेट क्या करता है आपको पता चल गया होगा। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ लिखता हूँ सेलेक्ट now, now function क्या करता है, आज की डेट के साथ साथ मुझे टाइम को भी डिस्प्ले कर देता है। तो फ्रेंड्स शाम को करीब सात बज के फिफ्टी सॉरी फोर्टी नाइन मिनट्स आपके पास हो चुके हैं, ठीक है, तो ऑलमोस्ट आठ बजने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ हमारे पास जो है करंट डेट के साथ साथ टाइम देखना चाहते हैं। तो एक फंक्शन अभी हमने देखा था वो क्या था हमारे पास, करंट डेट। करंट डेट के लिए C U R date use कर सकते हैं और अगर आप आज की डेट के साथ साथ टाइम भी देखना चाहते हैं तो आप नाउ को यूज कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि मुझे किसी पर्टिकुलर डेट के अंदर से या पर्टिकुलर जो नाउ के अकॉर्डिंग जिसमें डेट और टाइम भी है उसमें से पर्टिकुलर डेट को मुझे निकालना है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। मैं लिख सकता हूँ फ्रेंड्स सेलेक्ट, ठीक है, एक फंक्शन होता है डेट। डेट क्या करता है फ्रेंड्स, जैसे मैं लिख देता हूँ यहाँ पर नाउ, नाउ एक फंक्शन है, ठीक है, फंक्शन के अंदर मैं एक और फंक्शन को यूज कर रहा हूँ, डेट के अंदर क्या कर रहा हूँ नाउ। तो ये क्या कर देगा फ्रेंड्स, ये इस नाउ यानी कि इस पूरे आउटपुट के अंदर से क्या कर देगा, मुझे केवल डेट को डिस्प्ले कर देगा। हालांकि वो करंट डेट वैसे भी डिस्प्ले करता है। करंट डेट क्या करता है फ्रेंड्स, आज की डेट देता है, लेकिन अगर आप यहाँ पर कोई भी डेट पास करते, जैसे कि आ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कुछ इस टाइप से कि सेलेक्ट डेट, और फ्रेंड्स यहाँ पर जो डेट का फॉर्मेट है मैं इस तरीके से लिख देता हूँ दो हज़ार बीस dash zero one dash suppose thirty one, ठीक है, और उसके अलावा फ्रेंड्स मैं लिख दूंगा कि suppose zero one zero two zero three, इस टाइप से अगर आपके पास कोई डेट है, आपने अगर इसको पास कर रखा है, ठीक है। अच्छा, यहाँ बस आपको ये ध्यान रखना होगा कि इसको आपको सिंगल कोट में यूज करना होगा क्योंकि एज अ स्ट्रिंग आप पास कर रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो ये क्या कर देगा फ्रेंड्स, इस डेट में से जो भी आपने डेट डाली है उस डेट को निकाल के आपको डिस्प्ले करेगा। आप चाहे तो नाउ के साथ भी कर सकते हैं जैसा मैंने ऊपर किया है, ठीक है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप देखें यहाँ पर तो हम लोग जो है डेट की जगह हम लोग यहाँ पर डे को भी जो है वो कह सकते हैं डिस्प्ले करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं लिख देता हूँ यहाँ पर क्या लिखना है आपको, सेलेक्ट, उसके बाद आप लिख देंगे डे, और डे किसको करवाना है फ्रेंड्स, सपोज मैं नाउ को यूज करने वाला हूँ। Now function में यानी कि आज की जो जो कंप्लीटली नाउ ने डेट टाइम जो भी दिया, आप चाहें तो मैनुअली लिख सकते हैं, जैसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो ये क्या कर देगा, थर्टी वन आपको डिस्प्ले कर देगा, जबकि मेरा नाउ क्योंकि आज की डेट क्या है थर्टी, तो ये थर्टी को डिस्प्ले कर देगा। ठीक है, आप इसको इस तरीके से आर्ग्यूमेंट भी पास कर सकते हैं और आप नाउ फंक्शन को यूज करते हो क्योंकि मेरे लिए इजी रहेगा आपको बताना नाउ को, तो नाउ में सारी चीजें आ रही हैं, और अदरवाइज आप यहाँ पर इस तरीके से जो है पूरी स्ट्रिंग भी यूज कर सकते हैं। इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं डे नहीं चाहता हूँ, मैं देखना चाहता हूँ भाई कौन सा मंथ है। ठीक है, तो मैं यहाँ मंथ लिख सकता हूँ। आप देखेंगे तो यहाँ आपको फर्स्ट दिखाएगा, यानी कि फर्स्ट इक्वल्स टू जनवरी है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे यहाँ पर जो है डे भी नहीं देखना, मंथ भी नहीं देखना, मुझे तो क्या देखना है यहाँ पे ईयर देखना, तो आप ईयर भी देख सकते हैं, दो हज़ार इक्कीस चल रहा है। इसी टाइप से फ्रेंड्स अपने पास यहाँ पर जो है कुछ और अलग अलग टाइप के फंक्शंस भी होते हैं, उसको भी हम लोग एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे पास यहाँ पर एक टेबल क्रिएटेड है, मैं आपको डेटा डिस्प्ले कर देता हूँ। मैं लिख देता हूँ सेलेक्ट ऑल फ्रॉम, ठीक है, तो एक फ्रेंड्स मेरे पास एक टेबल है जिसके अंदर कुछ कंटेंट है, ताकि हम लोग उसी को आगे यूज करेंगे। तो टेबल का नाम है अपने पास फीस। फ्रेंड्स मैंने लिख रखा है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम फीस। ये क्या करेगा, जो फीस नाम की जो टेबल है उसमें जितना भी कंटेंट है, ठीक है, सारे के सारे फील्ड्स, बेसिकली फ्रेंड्स इसके अंदर दो फील्ड्स हैं, तो इसको मैंने डिस्प्ले कर दिया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर भी मैं कुछ और कैलकुलेशंस करना चाह रहा हूँ, तो फ्रेंड्स मेरे पास कुछ फंक्शन होंगे, लाइक मैं लिख सकता हूँ सेलेक्ट। अब सेलेक्ट किसको करना है, तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ ये लिख सकते हैं, जैसे मैं एक फंक्शन यूज कर लेता हूँ फ्रेंड्स, उसका नाम है एवीजी, ठीक है, और एवरेज आपको किस पे निकालना है तो हम लोग वो भी लिख सकते हैं फ्रेंड्स, मुझे एवरेज निकालना है फीस के ऊपर, ठीक है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर कुछ डिस्प्ले करना चाह रहे हैं इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ एवरेज, ठीक है, ये सिर्फ डिस्प्ले होगा। कहाँ से करना है फ्रेंड्स, फ्रॉम फीस, उसकी टेबल का जो नाम है वो मैंने यहाँ मेंशन कर दिया। आप देखेंगे ये क्या कर देगा फ्रेंड्स, तो मुझे यहाँ पर जो है एवरेज दिखाएगा। टोटल ये जो आपके पास वैल्यूज थी इन सभी का एवरेज कितना आ गया है, five nine six two point five zero zero something कुछ वैल्यू। इसी टाइप से फ्रेंड्स मेरे पास एक और फंक्शन है, लाइक मैं यहाँ पर एवरेज की जगह लिख सकता हूँ फ्रेंड्स, फंक्शन था मेरे पास सम, ठीक है, जो फीस है उसका मुझे सम निकालना है, तो बस मैं यहाँ डिस्प्ले के लिए यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, सम। आप देखेंगे तो फ्रेंड्स टोटल जो फीस अभी कलेक्ट हुई है वो है forty seven thousand seven hundred rupees. इसी टाइप से फ्रेंड्स मैं यहाँ पर ये देखना चाह रहा हूँ कि मेरे पास मिनिमम फीस कौन सी है, तो मिनिमम लिख सकते हैं आप, एक फंक्शन है अपने पास, फंक्शन का नाम क्या है अपने पास एम आई एन, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो मिनिमम अपने पास फ्रेंड्स यहाँ जो ये लिस्ट है इसमें से टोटल जो है two hundred sorry two thousand eight hundred आई है, ठीक है। इसी टाइप से मैक्स जो अपने पास आएगी वो फ्रेंड्स हो जाएगी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, फंक्शन चेंज कर देते हैं, यहाँ लिख दूंगा मैं यहाँ पर मैक्स, और यहाँ पर जाकर के मुझे क्या लिखना होगा, मैक्स, बस ये इतना आपको लिखना है। तो मैक्सिमम आपके पास ये कुछ है, ठीक है। तो मिनिमम मैक्सिमम अपन ने देख लिया फ्रेंड्स, इसी टाइप से एवरेज देख लिया, सम देख लिया। इसी टाइप से अगर आप काउंट देखना चाहें तो आप काउंट भी कर सकते हैं। अब काउंट क्या करता है फ्रेंड्स, तो आप जानते हैं वो अपन को बताएगा नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स कितने, बस इतना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा काउंट। ये क्या कर देगा, टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड्स कितना है, एट है, तो बस ये मुझे एट डिस्प्ले करेगा। आई थिंक बेसिक चीजें हैं, आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। अलग अलग टाइप के बहुत सारे फंक्शंस हमने आज डिस्कस किए हैं। तो फ्रेंड्स आज हम लोगों ने जो है कैरेक्टर टाइप के यानी कि स्ट्रिंग टाइप के फंक्शंस को डिस्कस किया। ऐसे फ्रेंड्स हम लोगों ने यहाँ न्यूमेरिक टाइप के फंक्शंस को भी डिस्कस कर लिया है, कुछ डेट टाइप के फंक्शंस को भी साथ में डिस्कस कर लिया। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम लोग इतना ही कंटेंट देखते हैं। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक्स के साथ। तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you.